हेलो राइजर्स तो welcome back to the channel. इस कहानी की शुरुआत में हम एक लेडी जनरल टैंग जीजी को देख पाते हैं, जिसे महल के अंदर उसके किंग ने बुलाया था और जैसे ही वो वहाँ पर आती है, किंग उसके पास आता है और उसे कहता है कि उसने उन्हें धोखा क्यों दिया। टैंग जीजी को तो कुछ भी समझ में नहीं आता, लेकिन किंग तो उसे बिना कुछ बताए ही वहाँ पर मार देता है। यहीं पर हम एक प्रिंस को भी देख पाते हैं, जो जैसे ही टैंग को देखता है वो तो उसके पास आकर रोने लग जाता है, क्योंकि वो हमेशा से उसे पसंद किया करता था। इसके तुरंत बाद ही हम टैंग को देख पाते हैं जिसकी आंखें मॉडर्न टाइम के अंदर खुलती है और वहाँ पर चारों तरफ देखकर बहुत ज्यादा हैरान थी कि आखिर वो कहाँ पर आ गई है। अब टैंग जिस लड़की की बॉडी के अंदर थी उसकी कुछ मेमोरीज उसे याद आने लग जाती है, जहाँ पर कुछ लोग उसे परेशान कर रहे थे। अब यहाँ पर एक बंदा टैंक के पास आता है और वो उसे कुछ बताने ही वाला था कि तभी टैंक तो उसका हाथ पकड़ के मोड़ देती है। दरअसल इस टाइम के अंदर जो टैंग जीजी थी वो एक सेलिब्रिटी थी और वो जो बंदा उसके पास उसे कुछ काम बताने के लिए आया था वो उसका मैनेजर था। अब जो मैनेजर था उसे भी टैंग जीजी को कुछ पैसे लौटाने थे, फाइव मिलियन डॉलर्स। लेकिन मैनेजर यहाँ पर टैंग जीजी से कहता है कि उन्हें एक लाइव करनी है, वो फटाफट से उसके साथ चले। दरअसल ये एडवर्टीजमेंट के जरिए नाइफ बेचा करते थे। यहाँ पर टैंग जो उसके हाथ में चाकू थे उससे अजीब अजीब तरीके की हरकतें करती है, जो कि लाइव पर लोगों को काफी ज्यादा पसंद आती है और उसकी लाइव काफी ज्यादा वायरल भी हो जाती है। यहीं दूसरी तरफ हम जीजुआन नाम के एक बंदे को देख पाते हैं जो कि एंशिएंट टाइम के उस प्रिंस की तरह लग रहा था जो कि टैंग जीजी को पसंद किया करता था और यहाँ पर ये बंदा एक बहुत बड़ा सेलिब्रिटी था जिसके आगे पीछे रिपोर्टर्स की लाइन लगी हुई थी। जब टैंग जीजी बाहर की तरफ आती है तो वो भी उसे देख लेती है और वो उसे प्रिंस ही समझकर उसके पास आकर घुटनों पर बैठ जाती है। लेकिन जीजुआन को तो कुछ समझ में ही नहीं आता कि तभी जो टैंक का मैनेजर था वो उसे उठाकर वहाँ से ले जाता अपने साथ। अब यहाँ से मैनेजर जाते वक्त टैंक को बताता है कि जो जीजुआन है वो काफी बड़ा सेलिब्रिटी है, अभी शायद वो उसके साथ काम नहीं कर सकती। लेकिन टैंक का तो सारा ध्यान ही जीजुआन के ऊपर था। टैंक यहाँ पर उसके मैनेजर से कहती है कि वो भी एक बहुत बड़ी सेलिब्रिटी बनना चाहती है, क्या वो उसकी मदद कर सकता है? तो मैनेजर भी उससे कहता है कि हाँ वो उसकी मदद कर सकता है। अब नेक्स्ट डे मैनेजर और जो टैंक थी वो ऑडिशन के लिए एक जगह पर आ जाते हैं, जहाँ पर आते के साथ ही उन्हें एक और लड़की मिल जाती है और इसका नाम कियान कियान है। और ये आते के साथ ही टैंक से कहने लग जाती है उसे तो टैंक फैमिली ने धक्के मारकर बाहर निकाल दिया था, वो यहाँ पर एक्ट्रेस बनने आई है क्या? लेकिन टैंक उससे ज्यादा कुछ नहीं बोलती क्योंकि अभी टैंक का पूरा ध्यान ऑडिशन के ऊपर था। हम ऑडिशन का सीन देख पाते हैं जहाँ पर हम कियान कियान को देख पाते हैं जिसकी जब बारी आती है उससे तो अच्छे से कोई भी चीज नहीं हो पाती। लेकिन इसके बाद जब बारी आती है टैंक की तो उसका परफॉर्मेंस देखकर सारे जजेस हैरान थे। उसका परफॉर्मेंस उन्हें काफी ज्यादा पसंद आया था। लेकिन यहीं पर हम कियान कियान के डैड को भी देख पाते जो कि एक जज बने हुए थे और वो नहीं चाहते थे कि जो टैंग है वो वहाँ पर जीते।
वो चाहते थे उनकी बेटी वहाँ पर जीते। यहीं पर हम जीजुआन को भी देख पाते हैं। अब यहाँ पर जो जीजुआन था वो भी उनका परफॉर्मेंस देख रहा था और उसे भी वो परफॉर्मेंस देख कर काफी ज्यादा अच्छी लगती है, टैंग भी और उसकी परफॉर्मेंस भी। अब यहीं पर जीजुआन उसे सिलेक्ट कर लेता है, जिसके बाद वो चाहता था कि वो उसका ड्रेस अब चेंज कर दे। इस वजह से टैंग एक जगह पर आती है और ड्रेस देखने लग जाती है, लेकिन जब वो उसका प्राइस सुनती है तो उसे वो काफी ज्यादा लगता है। इस वजह से वो तो वहाँ से जाने लग जाती है कि तभी वहाँ पर जीजुआन आता है और उससे कहता है कि वो वहाँ पर कोई भी ड्रेस चुन सकती है, उसे कोई भी नहीं रोकेगा। इसके बाद हम जीचुआन को देख पाते हैं जो कि अपने ऑफिस के अंदर बैठा हुआ था। तभी उसका असिस्टेंट उसके पास आता है और उससे बताता है कि कल प्रेसिडेंट चैरिटी इवेंट है जहाँ पर उन्हें जाना है। हम इवेंट का सीन देख पाते हैं जहाँ पर जीचुआन तो आया था, लेकिन उसके साथ साथ टैंग भी वहाँ पर आई हुई थी। साथ ही हम देख पाते हैं कि टैंग यहाँ पर आई तो थी, लेकिन वहाँ पर जितने भी लोग आए हुए थे वो उसके बारे में गलत गलत बातें कर रहे थे, क्योंकि टैंग को उसकी फैमिली ने उनके घर से बाहर जो निकाल दिया था। अभी हमें पता चलता है कि यहाँ पर कुछ एंशिएंट चीजों की बोली लगने वाली थी, जिसके लिए एक लेडी आकर सभी को बताती है वो सामान जिनकी बोली वहाँ पर लगने वाली है वो एक हजार साल से भी ज्यादा पुराने हैं। यहीं पर टैंग एक गोल्ड जेट ब्रेसलेट को भी देख पाती है, जिसे देखकर उसे प्रिंस की याद आ जाती है, क्योंकि कभी प्रिंस ने उसे वो जेट गोल्ड ब्रेसलेट दिया था। और यहाँ पर बोली लगना शुरू होती है और जो टैंग थी वो लगातार बोली लगा रही थी, जिससे जीचुआन को लगता है कि उसे उसकी जरूरत है। इस वजह से पर जीचुआन टैंग के लिए वो जेट गोल्ड ब्रेसलेट खरीद लेता है, वो भी 300 मिलियन युआन में। अब यहाँ पर चैरिटी इवेंट तो खत्म हो जाता है, लेकिन जो टैंग थी वो वहाँ पर कहती है कि वो वहाँ पर कुछ चीज दिखाना चाहती है, जिसके साथ ही हम देख पाते कि जितने लोग उसके बारे में बुरी बुरी बातें कर रहे थे उन सभी के सिर के ऊपर उसने एक एक एप्पल रख दिया था और सभी से कह रही थी कि वो उन सभी एप्पल पर निशाना लगाएगी। लेकिन जिनके ऊपर ये एप्पल रखा हुआ था वो सभी तो काफी ज्यादा डरे हुए थे और इनमें कियान कियान भी थी, लेकिन टैंक का एक भी निशाना नहीं चूकता और वो परफेक्टली वहाँ पर जाकर लग जाता है। जिसके बाद कियान कियान टैंक को मारने के लिए अकेले में भी आती है, लेकिन वो टैंक को जानती ही कहाँ थी। टैंक तो उसे ही काफी ज्यादा मारती है। तभी वहाँ पर टैंक का मैनेजर भी आ जाता है, लेकिन टैंक तो उसे वहाँ से भेज देती है और कियान कियान को और ज्यादा मारती है। इसके बाद जैसे ही टैंक वहाँ से बाहर की तरफ जा रही थी तभी उसे एक डायरेक्टर मिलता है जो कि उसे उसके लिए काम करने के लिए कहता है, लेकिन तभी वहाँ पर जो जी चुआन था वो भी आ जाता है और उसका असिस्टेंट भी उसके साथ आया हुआ था। उसका असिस्टेंट टैंग से कहता है कि उसे अगर सेलिब्रिटी बनना है तो वो उनके साथ काम कर सकती है, लेकिन टैंग उससे कहती है कि आखिर वो है कौन, वो तो उन्हें जानती भी नहीं है और वो उनके साथ वैसे भी काम करना नहीं चाहती। लेकिन जी चुआन का असिस्टेंट उससे कहता है कि उसे उनके बारे में अच्छे से जान लेना चाहिए, जिसके बाद टैंग थोड़ा सा सोचती है। टैंग यहाँ पर जी चुआन से कहती है कि उसके ऊपर जो पाँच मिलियन युआन का लोन है वो उसे चुका सकता है क्या। इसके लिए जी चुआन तो तुरंत ही उसे हाँ बोल देता है। यहाँ से जी चुआन तो चला जाता है, लेकिन जो टैंग थी उसने अभी उन डॉक्यूमेंट के ऊपर सिग्नेचर नहीं करा था, जिसके ऊपर सिग्नेचर करने के लिए उसका मैनेजर उसे बोल रहा था। दरअसल टैंग काफी ज्यादा टाइम ले रही थी और मैनेजर नहीं चाहता था वो इतना ज्यादा सोचे।
अब मैनेजर के गुस्सा होने की वजह से टैंक तो सड़क पर आकर जहाँ पर बारिश भी हो रही थी, वहीं पर बैठ जाती है और वो बहुत ज़्यादा उदास थी। तभी वहाँ पर हम जी चुआन को देख पाते जो कि उसके पास आ जाता है अम्ब्रेला लेकर और जी चुआन उसे अपने साथ कार में बिठाकर अपने घर पर ले जाता है। अब घर आने के बाद जी चुआन तो आराम से नहा रहा था कि तभी जो टैंक थी वो वहाँ पर एक स्विच बोर्ड देख पाती है और वो वहाँ का बटन दबाने लग जाती है बार बार और वहाँ बाथरूम की लाइट बार बार बंद चालू बंद चालू होने लग जाती है। तो जी चुआन टैंक से कहता है कि आखिर वो करना क्या चाहती है। अब हम रात का सीन देख पाते हैं जहाँ पर हम जी चुआन को देख पाते हैं जो कि अपने लैपटॉप के अंदर एक एंशिएंट टाइम का कोई ड्रामा देख रहा था। तभी वहाँ पर टैंक दौड़ते हुए आती है और वहाँ पर बैठकर मजेस्टी को रिस्पेक्ट देती है और साथ ही कह रहे थे कि उसने कभी भी उन्हें धोखा नहीं दिया। दरअसल उसे तो ऐसा लग रहा था वो हकीकत का मैजेस्टी है, यानी कि वहाँ का किंग है। साइड में हम जी चुआन को भी देख पाते हैं जो कि उसे देखे जा रहा था और सोच रहा था क्या ये पागल हो गई है। और तभी जी चुआन उस ड्रामा को चेंज कर देता है। टैंक तो पागलों की तरह वहाँ पर बैठकर बहुत सारे ड्रामास देखने लग जाती है। नेक्स्ट डे हम टैंक के शूट का सीन देख पाते हैं जहाँ पर टैंक को एक प्रिंस के साथ बैठना था, उसके बहुत करीब बैठना था और बिल्कुल ऐसा ही करती है। और यहाँ पर जो कियान कियान थी उसका रोल था कि वो वो वहाँ पर जाकर टैंक को ज़ोर से थप्पड़ मारे और वो बिल्कुल ऐसा ही करती है, लेकिन टैंक तो उल्टा उसी को थप्पड़ मार देती है। तो कियान रोते हुए कहती है कि उसका तो ये रोल था ही नहीं, फिर उसने उसे थप्पड़ क्यों मारा? लेकिन यहाँ पर टैंक तो कुछ सुनना ही नहीं चाहती थी और डायरेक्टर भी उसके सामने कुछ बोल नहीं पा रहा था। तब यहाँ पर जी चुआन भी आ जाता है और जैसे जी चुआन आता है तो कियान कियान भी उसके आकर चिपकने लग जाती है, लेकिन जी चुआन उसे कहता है कि वो उसे दूर रहे, वो जानता है वो सिर्फ़ उसके डैड की वजह से वहाँ पर है। इससे तो कियान कियान को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, जिसके बाद हम टैंक को और जी चुआन को एक साथ देख पाते हैं, जो कि पार्किंग से जा ही रहे थे कि तभी वहाँ पर कुछ बंदे आ जाते हैं जिन्हें और किसी ने नहीं बल्कि कियान कियान ने बुलाया था। लेकिन ये बंदे टैंक को और जी चुआन को मारते उससे पहले ही टैंक जी चुआन को कार में जाने के लिए कहती है और सभी को बहुत ज़्यादा मारती है, जिससे सभी बंदे काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं। कार में बैठने पर जी चुआन टैंक से कहता है कि उसे तो सभी लोग डरपोक बताते हैं, लेकिन वो इतनी स्ट्रॉन्ग कब से हो गई, आखिर वो है कौन? लेकिन टैंक तो यहाँ पर कुछ इमोशनल कहानी ही जी चुआन को बताने लग जाती है कि उसे उसके घर वालों ने बाहर निकाल दिया और उसे तो याद भी नहीं आखिर वो सच में है कौन। और टैंक काफ़ी ज़्यादा नोटंकी कर रही थी, इसलिए जी चुआन को भी उसे ज़्यादा सवाल करना अच्छा नहीं लगता। जी चुआन टैंक से कहता है कि उसे किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो वो उसे बता सकती है। तो टैंक जी चुआन से कहती है कि उसे वो उसका बॉडीगार्ड बना ले, वैसे भी सेलिब्रिटीज को तो बॉडीगार्ड की ज़रूरत पड़ती है। जी चुआन तो टैंक से कहता है कि क्या वो हमेशा पैसे कमाने के बारे में सोचती रहती है क्या? उसके सामने इतना हैंडसम लड़का बैठा हुआ है, वो उससे कुछ भी मांग सकती है। पर जी चुआन उसे कहना तो कुछ और चाहता था, लेकिन टैंक कुछ समझ ही नहीं पा रही थी। इसके बाद हम नेक्स्ट शूट का सीन देख पाते हैं, जहाँ पर हम टैंक को देख पाते हैं, जिसे एक घोड़े की घुड़सवारी करनी थी और वो काफ़ी अच्छे से करती है वो।
जिसे देखकर कियान कियान को गुस्सा आ रहा था। यहाँ पर कियान कियान उसके डैड से कुछ कहती है, उसके डैड टैंक के पास आते हैं और उसे कहते हैं कि उन्होंने अभी कोई भी शूट नहीं करा है, इस वजह से उसे एक और बारी घुड़सवारी करनी पड़ेगी, जिसके लिए भी टैंक मान जाती है और वो सेकंड टाइम भी काफ़ी अच्छे से करती है वो चीज़। तभी यहाँ पर जीचुआन भी आकर उसकी ये घुड़सवारी देखता है। इसके बाद जब टैंक तलवारबाजी वाला डांस कर रही थी, तभी वहाँ पर डायरेक्टर के पास कुछ लड़कियाँ आ रखी थी जो कह रही थी अगर वो लड़का होता तो शायद वो उसे पसंद करती, क्योंकि उसकी तलवारबाजी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, साथ ही वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर भी है। कियान भी यहीं पर बैठी हुई थी। वो जब ये चीज़ें सुनती है, उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। इसके बाद जब डायरेक्टर टैंक से एक पियानो ट्यून निकालने के लिए कहता है तो वो उस इंस्ट्रूमेंट को भी काफ़ी अच्छे से बजाती है, जिसे सुनकर डायरेक्टर भी खुद भी हैरान था कि वो इतनी टैलेंटेड कैसे हो सकती है। अब नेक्स्ट डे पता चलता है कि जिस इंस्ट्रूमेंट को जो टैंक थी उसने बजाया था, उसके तार किसी ने काट दिए और जिसने काटे थे वो बंदा भी यहीं पर था। अब यहाँ पर एक नया बंदा भी आ रखा था, कुछ लोग उसे सवाल जवाब करने लग जाते हैं तो वो तो काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। इस वजह से वो वहाँ से भागने की भी कोशिश करता है, लेकिन तभी टैंक उसे कुछ फेंक के मारती है, जिसकी वजह से वो नीचे गिर जाता है। दरअसल ये सब कियान कियान का किया हुआ था, क्योंकि वो चाहते थे कि जो उस इंस्ट्रूमेंट के पैसे हैं वो और कोई ना बल्कि टैंक दे, क्योंकि लास्ट टाइम उसी ने उसे बजाया था। अब उस बंदे को पकड़ के तो रख लिया गया था, लेकिन अभी तक उस बंदे ने कियान कियान का नाम नहीं लिया था। रात को कियान कियान उस रूम के अंदर आती है जहाँ पर उस बंदे को बंद कर कर रखा गया था, और यहीं पर हम टैंक को और जीचवान को भी देख पाते हैं जो कि छुपकर वहाँ पर वीडियो बना रहे थे और देख रहे थे आखिर उसके साथ कौन मिला हुआ है। तो उन्हें पता चलता है कि उसके साथ तो कियान कियान मिली हुई है। नेक्स्ट डे जीचुआन डायरेक्टर को और कियान कियान के डैड को ये सारी बातें बता देता है और साथ में सबूत भी दे देता है। इसके बाद तो कियान कियान टैंक के पास आती है जब वो लंच कर रही थी और वो बहुत ज़्यादा खाना खा रही थी तो कियान कियान उससे कहती है कि उसे इतना ज़्यादा खाना नहीं खाना चाहिए, लेकिन टैंक तो एक लेग पीस उठा के उसी के मुँह में डाल देती है। इसके बाद वापस से शूट शुरू होता है और यहाँ पर टैंक और जीचुआन तो प्रिंस एंड प्रिंसेस बनी हुई थी और यहाँ पर जो दासी का रोल था वो कियान कियान का था, लेकिन वो तो उस रोल को बिल्कुल भी नहीं कर पा रही थी। डायरेक्टर तो उसे समझा समझा के ही थक चुका था। टैंक कियान कियान को समझाती है तो कियान कियान उससे कहती है कि वो खुद ही करके दिखा दे, जिसके बाद टैंक वहाँ पर दासी का रोल करती है और वो इतनी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है कि उसकी एक्टिंग देखकर डायरेक्टर फिर दोबारा से कम्प्लीटली शॉक था कि ये एक्टिंग भी इतनी अच्छी कैसे कर लेती है, क्योंकि उसकी एक्टिंग के अंदर काफ़ी सारे इमोशंस नज़र आ रहे थे। यहीं पर डायरेक्टर को एक कॉल आता है और उसे पता चलता है कि वहाँ पर दस मिलियन युआन का एक ब्रेसलेट था जो कि खो चुका है। अब यहाँ पर सभी लोग उसे ढूँढने लग जाते हैं तो कियान कियान कहती है कि उसने वो ब्रेसलेट टैंक के पास देखा था, लेकिन हकीकत में तो उसने उसके बैग के अंदर डाला था जो कि टैंक ने पहले ही देख लिया था। इस वजह से उसने उल्टा उसी के बैग के अंदर डाल दिया था, वो भी चुपके से। अब जैसे यहाँ पर कियान कियान का बैग खुलता है तो उसका राज भी उसी के साथ खुल जाता है, क्योंकि असली चोर तो वही थी ना।
इसके बाद जब टैंग एक जगह पर बैठी हुई थी, तभी क्यान क्यान उसके पास उसको मारने के लिए आती है, लेकिन आते के साथ ही वो तो पहले खुद ही गिर जाती है। अब यहीं पर कुछ फ्रूट्स रखे हुए थे तो टैंग कहने लग जाती कि उसे जी चुआन ने उसके पास भेजा है और वो क्यान क्यान को दिखाकर वो खाने लग जाती है। यहाँ पर क्यान क्यान चले सो रही थी तो वो तो उसी प्लेट को नीचे फेंक देती है और तभी वहाँ पर जीचुआन भी आ जाता है। क्यान क्यान जीचुआन से कहती है कि ये सब इसी ने करा है, मैंने नहीं करा। तो यहाँ पर टैंग भी कौन सा कम थी, उसी की नकल करते हुए कहती है कि ये सब मैंने नहीं करा, इसी ने करा है। जी चुआन को तो ये चीज देख कर काफी ज्यादा हँसी आ रही थी। वो तो यहाँ पर टैंक को अपनी गोद में उठाता है और वहाँ से ले जाता है बाहर। अब टैंग और जीचुआन साथ बैठकर खाना भी खाते हैं। रात को वहाँ पर मैनेजर आता है और टैंग से कहता है कि उसे ऐसे ही किसी भी लड़के के साथ नहीं रहना चाहिए, उसे उसके साथ चलना चाहिए। तभी जीचुआन उससे कहता है कि अगर वो वहाँ पर रहना चाहती है तो उसे वो वहाँ पर छोड़ दे। तो मैनेजर कहता है कि हाँ, वो जैसा कह रहे हैं वो बिल्कुल वैसे ही करेगा, वो उन्हें बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। थोड़ी देर में यहाँ पर असिस्टेंट स्नेल राइस लेकर वहाँ पर आ जाता है। तो टैंग कहती है कि जरूर यहाँ पर किसी ने कुछ कर दिया है। वो तो अपनी नाक बंद कर लेती है, लेकिन जैसे असिस्टेंट के हाथ में वो कुछ खाना देखती है यानी कि स्नेल राइस, तो उसे वो टेस्ट करती है तो उसे तो वो काफी ज्यादा अच्छे लगते हैं। वो जीचुआन को भी खाने के लिए कहती है। वो खाना तो नहीं चाहता था, लेकिन थोड़ा सा खाने के बाद कहता है कि हाँ ये तो अच्छा है, लेकिन जो टैंक थी वो तो उसे उठाकर दूसरी जगह पर ले जाकर खाने लग जाती है अकेली। वहीं दूसरी तरफ हम एक बंदे को देख पाते हैं जो कि उसकी मैगजीन कवर के लिए जिक्सी को और टैंक को और, और उसके साथ एक लू नाम का बंदा था, उन दोनों का फोटो शूट करवाना चाहता था, जिसके लिए वो टैंक को बुलाता भी है और फोटो शूट भी काफी अच्छे से हो जाता है। और जब ये फोटो सोशल मीडिया पर जाती है तो दो लड़कियां बैठकर बातें कर रही थी कि ये दोनों साथ में काफी ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। तभी वहाँ से जीचुआन निकल रहा था, जिसे ये सुनकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। इस वजह से वो उन दोनों से कहता है कि वो उनके काम पर ध्यान दे। तो वो कहती है कि हाँ वो बस काम के लिए जाने ही वाले थे। असिस्टेंट जीचुआन से कहता भी है कि उसे इतना ज्यादा गुस्सा होने की जरूरत नहीं है। इसी के साथ हम रात को डिनर पार्टी का सीन देख पाते हैं, जहाँ पर वही दूसरा बंदा लियो आया हुआ था और यहाँ पर डायरेक्टर और जीचुआन भी आए हुए थे। ये सभी साथ बैठकर डिनर कर रहे थे और यहाँ पर टैंग ने काफी ज्यादा ड्रिंक कर ली थी। जब वो जा रही थी तो उसे तो चला भी नहीं जा रहा था, इसलिए लियो उसे संभालने के लिए उसके पास आ जाता है। लेकिन तभी जीचुआन वहाँ पर आता है और उसे दूर करता हुआ कहता है कि वो उसके साथ जाएगी। टैंग तो जीचुआन से कहकर क्लब आ जाती है और यहाँ पर वो कुछ लड़कों के साथ डांस करना चाहती थी, लेकिन कैसे तो जीचुआन उसे रोकता है। जिसके बाद कैसे तो जीचुआन टैंग को उसे घर पर लेकर आता है और यहाँ पर आकर वो तो इधर उधर भागने लग जाती है और बाथ टब में जाकर ही गिर जाती है और जीचुआन उसके पीछे उसे बचाने जाता है, वो भी बाथ टब के अंदर गिर जाता है। यहाँ पर दोनों काफी ज्यादा क्लोज आ रहे थे, इस वजह से फटाफट से टैंक तो वहाँ से भाग जाती है। इसके बाद हम टैंक को देख पाते हैं जो कि जीचुआन से कह रही थी कि वो एक शो के अंदर पार्टिसिपेट करना चाहती है, जिसके लिए जीचुआन कह देता है कि ठीक है। वहीं लुई को भी इस शो के बारे में पता चलता है तो वो कहता है कि वो ऐसी किसी भी शो के अंदर इंटरेस्टेड नहीं है। तभी उसे जो लेडी इस चीज के बारे में बताने के लिए आई थी वो बताती कि वहाँ पर जो टैंक है वो भी आने वाली है और इस दौरान वो 24 आवर्स उसके साथ में भी रह सकता है, जिससे तो ल्यू काफी ज्यादा खुश हो जाता है। और इस शो का नाम था 72 आवर्स लव वैरायटी शो। अब यहाँ पर रात को सभी की एंट्री होती है और सभी काफी अच्छे से बनकर आए हुए थे और सभी की एंट्री काफी ज्यादा अच्छी थी।
लेकिन जब टैंक की एंट्री होती है तो वो तो वहाँ पर कुछ अलग ही लुक बनाकर आई हुई थी। तो ये मैनेजर कहता है कि ज़रूर इसने रात को कोई ऐसी मूवी देखी होगी जिसकी वजह से वो अभी तक उसके कैरेक्टर से बाहर नहीं आई है। जिंग चुआन उसे पकड़ता है और उसके साथ ले जाता है कपड़े चेंज करवाने के लिए। जब टैंक कपड़े चेंज कर कर आती है तो वो जीचुआन के ऊपर ही गिर जाती है और जीचुआन तो उसके काफ़ी ज़्यादा क्लोज जाकर उसे किस करने ही वाला था कि तभी वो वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट डे सभी एक जगह पर बाहर आ जाते हैं। सभी को बताया जाता है कि उन्हें उनके कैंप तक पैदल चलकर ही जाना पड़ेगा। यहाँ पर क्यान क्यान भी आई हुई थी, वो टैंक से कहती है कि अगर वो इस कंपटीशन को जीत नहीं सकती तो वो यहाँ से चुपचाप चली जाए। तो टैंक उससे कहती है कि उसकी डिक्शनरी के अंदर हारने वाला शब्द ही नहीं है। अब यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा तेज बारिश होने लग जाती है कि तभी जीचवान टैंक के काफ़ी ज़्यादा क्लोज आता है, लेकिन वो तो सिर्फ़ बैग से अम्ब्रेला निकाल रहा था, वो भी कैमरा के लिए, ताकि उनका कैमरा सेफ़ रह सके बारिश से। अब सभी यहाँ पर कैंप के अंदर कैसे तो पहुँच जाते हैं और यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आंसर चलते हैं जिनके जवाब उन लोगों को देने थे और ये नॉर्मल जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस थे। यहाँ पर जीचवान का असिस्टेंट सभी से एक क्वेश्चन करता है और वो ये था कि वो कौन सी जगह है जहाँ पर इंसान जा तो सकता है लेकिन निकलना मुश्किल हो जाता है और कई लोग तो निकल भी नहीं पाते, सभी सोच में पड़ जाते हैं। अगर आपको इसका आंसर पता है तो उसे पहले कमेंट में डाल देना। इसका आंसर असिस्टेंट बताता है कि वो है लव ट्रायंगल और ये कहीं ना कहीं सच भी है। अब यहाँ पर सभी को जंगल का कुछ मैप दिया जाता है और साथ में वोकी टोकी भी दिया जाता है, जिसके बाद सभी लोग अलग अलग होकर जंगल के अंदर चले जाते हैं। हम टैंक को देख पाते हैं जो कि इधर उधर जा तो रही थी, लेकिन वो तो रास्ता ही भूल चुकी थी, उसे मैप में रास्ता समझ में भी नहीं आ रहा था। ऐसे ही बहुत समय बीतता है और टैंक को तो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, इस वजह से वो वोकी टोकी को भी फेंक देती है। जब इस बात का जीशवान को पता चलता है कि टैंक तो जंगल से वापस आई नहीं है, इस वजह से वो उसे ढूँढने के लिए जंगल के अंदर भाग जाता है। लियो भी उसे ढूँढने के लिए जाने वाला था, लेकिन जो क्यान क्यान थी वो उसे वहाँ पर रोक देती है। वही जीचुआन जंगल के अंदर जैसे पहुँचता है, वो एक जगह पर टैंक को बैठा हुआ देख पाता है। टैंक के पैरों में चोट लग चुकी थी, इस वजह से उसे चला नहीं जा रहा था, तो जीचुआन उसे उसकी गोद में उठा लेता है। इसके बाद जब एक जगह पर टैंक और जीचुआन एक साथ थे तो टैंक जीचुआन को बड़े ही गौर से देखे जा रही थी। तो जीचुआन उससे कहता है कि आखिर वो करना क्या चाहती है। जीचुआन तो उसे किस करने के लिए जाता है तो वो कहती है कि वो उसे खाना चाहता है क्या। तो जीचुआन मन के अंदर कहता है कि क्या ये सच में पागल है क्या। लेकिन यहाँ पर दोनों बातें करते करते एक दूसरे के काफ़ी ज़्यादा क्लोज आ जाते हैं और जीचुआन उसे किस कर ही लेता है। वही हम क्यान क्यान को देख पाते हैं जो कि लियो के पास आती है और उसे उसके साथ काम करने का एक मौका देती है और उसे उसके साथ काम करने के लिए कहती है, जो कि ऑफकोर्स जो टैंक थी उसे धोखा देने का ही था। दरअसल क्यान क्यान ने यहाँ पर लियो को एक ऑफ़र दिया था, एक अच्छे रोल का और साथ ही एक विला भी देने का वादा करा था और इसी वजह से लियो ने उसकी बात मान ली थी।
अब लियू टैंग के पास जाता है और अंदर जाने के बाद वो उसके लिए कुछ लेकर आया हुआ था, तो वो उसे वो चीज देता है और कहने लग जाता है उसकी आंख के अंदर कुछ चला गया है। इस वजह से टैंग उससे थोड़ी सी क्लोज आ जाती है देखने के लिए, लेकिन साइड से कोई उनकी पिक्चर्स क्लिक कर लेता है, जो कि ऐसा लग रहा था कि ये दोनों किस कर रहे हैं, जबकि ऐसा तो कुछ भी नहीं था। अब ये फोटो सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो जाती है और रिपोर्टर्स टैंग के पास आ जाते हैं और उससे सवाल जवाब करने लग जाते हैं, लेकिन टैंग को तो इतना ज्यादा स्ट्रेस हो जाता है कि वो मीडिया के सामने ही नीचे गिर जाती है बेहोश होकर। लेकिन कैसे तो जीचुआन आकर उसे उठाकर अपने साथ ले जाता है। जब टैंग जीचुआन के साथ ऑफिस के अंदर थी तो वो उसे बताती कि ये सब क्यान क्यान का ही काम है। इसके बाद जीचुआन एक ऑफिस के अंदर आता है जहाँ पर वो कियान कियान के डैड से मिलता है और उनसे कहता है कि सबसे पहले वो न्यूज उन्होंने ही वायरल करी थी ना। जीचुआन कियान कियान के डैड से ज्यादा कुछ तो नहीं कहता, बस उन्हें कहता है कि उन्होंने बिल्कुल भी अच्छा नहीं करा है। जैसे ही जीचुआन वहाँ से जाता है तभी कियान कियान की डैड की जो असिस्टेंट थी वो वहाँ पर आती है और उन्हें बताती है कि जो जीचुआन एंटरटेनमेंट कंपनी है उन्होंने उनके साथ जो पार्टनरशिप थी उसे खत्म कर दिया है, जिससे तो कियान कियान के डैड कम्प्लीटली शॉक थे। इसी के साथ हम एक न्यूज का सीन देख पाते हैं जहाँ पर जो कियान कियान के डैड थे उन्हीं की न्यूज चल रही थी कि उन्होंने किसी से बहुत सारी रिश्वत ली है, जिसकी वजह से उन्हें जेल हो जाती है। जब कियान कियान इस न्यूज को देखती है तो उसे भी काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था। वो उसके डैड से मिलने के लिए जेल में भी जाती है और उनसे बात भी करती है और कहती है कि वो सबसे बदला जरूर लेगी, लेकिन उसके डैड उससे कहते हैं कि वो ऐसा कुछ भी ना करे। लेकिन कियान कियान उनकी सुनने वाली काई थी। जिसके बाद हम कियान कियान को देख पाते हैं जो कि उस जगह पर आती है जहाँ पर टैंक का शूट चल रहा था। वो उसकी ड्रिंक के अंदर कुछ तो मिला देती है। जब टैंक उस ड्रिंक को पीती है तो वो तो वहाँ पर चक्कर खाकर बेहोश हो जाती है। जब मैनेजर को इस बात का पता चलता है तो उसे एक लेटर भी मिलता है और वो सीधा जीचुआन के पास आता है और उसे बताता है कि जो टैंक है उसे किसी ने एक अबेंडेंट वेयर हाउस के अंदर पकड़ कर रखा है, क्योंकि जो लेटर वहाँ पर रखा हुआ था उसके अंदर वो एड्रेस भी लिखा हुआ था। अब जीचुआन जैसे ही उस एड्रेस पर पहुँचता है तो वहाँ पर जाकर वो कियान कियान को देख पाता है। वहीं पर एक और बंदा भी था और साथ में टैंक को एक जगह पर बांध रखा था। अब जो बंदा टैंक के पास खड़ा हुआ था इसी ने उसकी वो फोटोज भी ली थी जो पहले वायरल हुई थी उसकी। यहाँ पर वो बंदा चाहता था कि वो जेट ब्रेसलेट उसे मिल जाए। अब जैसे उस बंदे के पास ब्रेसलेट आता है वो साइड में होता ही है कि तभी हम देख पाते हैं कि उस जेट ब्रेसलेट के अंदर से एक लाइट निकलती है और यहाँ पर जिस बंदे के हाथ में वो ब्रेसलेट था और साथ में जो कियान कियान थी वो दोनों ही अचानक से उस लाइट की वजह से वहाँ से गायब हो जाते हैं। इसके बाद हम एंडिंग सीन के अंदर टैंक की और जीचुआन की एक साथ मैरिज होता हुआ देख पाते हैं और दोनों साथ में यहाँ पर काफी ज्यादा खुश भी थे। और इसी के साथ इस ड्रामा की यहाँ पर हैप्पी एंडिंग हो जाती है। तो जान से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर जरूर से कर देना।